अई यह सागोन का पेड़ है सागोन एक इमार्ति लखडी होती है हम इस समय दिल्ली में हैं नौर्थ वैश्ट में विकासपुरी का एरिया है विकासपुरी का एक कालोनी है उसकी रोट पर हूँ साइकल पर हूँ यह जो नीचे पत्ते पड़े हुए है आज पांच अप्रेल है दो हजार एक्किस आपको यह बताने के लिए कि जो वीडियो बनाया था होली का उसमें ऐसे पत्ते पूरे भारत में हजारों जिगे लाखो सुरू है यह पत्ते जड़ते हैं उस समय आप सोचिए जब यहां जंगली जंगल हुआ करता था तो पत्ते बहुत ज़्यादा हुआ करें और यह किसी ने सिगरटी और बिड़ी फैंकी है यह आग भी लगाई होगी तो यह पौधे और पेड उसकी लपेट में चपेट में आगे यह बिजली के तार भी और यह सारा एरिया यहां से जल गया हाला कि यह पौष एरिया है और यहाँ आग लगनी नहीं चाहिए मगर इहां लगनी है मेरा बतानाय का जो मक्षद है वो सिर्व इतना है कि जो भारत में भूली के नाम से जो फैस्टिबल होता है उस फैस्टिवल में जो आग लगाने की प्रंप्रा है वो दरसल भिक्कू लोग सारे और भिक्कू के उपासक और भारत के जो मून लिवासी हैं वो सारे पत्ते इखटे करते थे और पत्ते इखटे करकर उनमें घेरा बनाकर उनमें आग लगाया करते थे ताकि जगे जगे आग ना लगे और स्वच्छित रहे और जब आग खतम होती थी तो वो पानी डालते थे इससे ये पेड़ और पौधे सारे बच जाते थे इस परंपरा को तो लोग भूल गए और एक बेकार की और घटिया परंपरा जोड़ दी जिससे पेड़ों का नुक्सान तो होता ही है शरीर का नुक्सान भी होता है और मन का नुक्सान भी होता है लोग आग लगाकर पौलूसन और धुआ करने लगे जबकि ये जो आग थी इन पत्तों को ठिकाले लगाने के लिए और जंगल में आग ना लगे उसके लिए ये परंपरा बनी नहीं ये होली की एक परंपरा है पुली की बहुत सारी प्रंपरा रही है जंगं सरेनं गच्छामूँ तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामूँ जंगं सरेनं गच्छामूँ तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामूँ